Guys, welcome to Target Sarkari Naukri. Bharat का भूगोल इंडियन ज्योग्राफी का प्रैक्टिस सेट नंबर 11 डिस्कस करेंगे, जिसमें आज का टॉपिक होगा भारत वन स्थिति report 2019, India state of forest report 2019। इस टॉपिक को भारत के भूगोल और करंट अफेयर्स दोनों में शामिल किया जाता है और यहाँ से प्रत्येक वर्ष प्रश्न पूछे जाते हैं। चलिए वीडियो को लाइक कीजिए और इससे पहले जितने प्रैक्टिस सेट किए गए हैं इतिहास के, भूगोल के, संविधान के, सफलता प्रैक्टिस सेट सबकी प्लेलिस्ट चैनल पर बना दी गई है, आप वहां से कंप्लीट कर सकते हैं और इनके पीडीएफ हमारे टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, या फिर टेलीग्राम में आप टारगेट Sarkari Naukri के नाम से सर्च करेंगे तो 20,000 से ज़्यादा स्टूडेंट हैं, इसी लोगों के साथ वो चैनल बना हुआ है, आप उसको ज्वाइन कर लीजिए। एक एक प्रश्न बेहद ख़ास है, चलिए शुरुआत करते हैं। और आज आपके लिए विज्ञान का प्रैक्टिस सेट भी आएगा। पहला सवाल देखें, वर्ष 2019 में भारत वन स्थिति रिपोर्ट का कौन सा संस्करण जारी हुआ? भारत के भौगोलिक क्षेत्रफल पर, यानी भारत के सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में जो वनों का विस्तार है उसके आकलन पर एक रिपोर्ट जारी की जाती है दो वर्ष के अंतराल पर, यानी हर दो साल में एक रिपोर्ट आती है जिसे हम जानते हैं I S F R के नाम से, मतलब India state of forest report के नाम से। लेटेस्ट ये रिपोर्ट हमारे पास 2019 की है और साल 2019 की जो भारत वन स्थिति रिपोर्ट है ये शुरुआत से सोलहवीं रिपोर्ट है, जो पहली फर्स्ट I S F R यानी भारत की पहली वन स्थिति रिपोर्ट साल उन्नीस सौ सतासी में जारी की गई थी और उसके बाद से ये हर दो वर्ष के अंतराल पर होने वाली भारत की सोलहवीं भारत की वन स्थिति रिपोर्ट है। इसका आंसर कर लेंगे ऑप्शन सी। और अब लेटेस्ट जो रिपोर्ट आएगी इसकी वो 2021 में यानी इस वर्ष जारी की जाएगी। अब आपसे प्रश्न लेटेस्ट ये बनाएगा कि भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 का कौन सा संस्करण जारी होगा, सेवनटीन्थ एडिशन होगा इसका या सत्रहवां संस्करण होगा। इसी में ये प्रश्न भी बना सकता है कि भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 कौन सी नंबर की रिपोर्ट या कौन सा संस्करण होगा, तो आप आंसर करेंगे सेवनटीन्थ रिपोर्ट होगी अब। तो अब जो रिपोर्ट आएगी वो चाहे इस वर्ष आए, क्योंकि कोविड की वजह से हो सकता है इस वर्ष जारी ना की जाए, तो जब भी रिपोर्ट आएगी वो हमारी लेटेस्ट जो होगी वो सेवनटीन्थ रिपोर्ट होगी I S F R की, ये भी याद रखेंगे। इस साल के एंड तक ये जारी हो ही जाएगी संभवतः। भारतीय वन स्थिति रिपोर्ट को द्विवार्षिक रूप से भारतीय वन सर्वेक्षण के द्वारा किस वर्ष से प्रकाशित किया जा रहा है? अब एक प्रश्न है यहाँ पर इसी में छिपा हुआ है कि I S F R कितने वर्ष के अंतराल पर जारी की जाती है। तो Indian state of forest report द्विवार्षिक है, बाई एनुअल है, यानी हर दो वर्ष में एक बार ये जारी की जाती है।
कौन जारी करता है? ये भी लिखा हुआ है, भारतीय वन सर्वेक्षण इसको इशू करता है, इस रिपोर्ट को जारी करता है, पब्लिश करता है। और किस वर्ष से ये प्रकाशित की जा रही है? ऑप्शन बी देखिए, उन्नीस सौ सतासी से। या इस प्रश्न को ऐसे भी फ्रेम कर सकता है, भारत वन स्थिति रिपोर्ट जो भारतीय वन सर्वेक्षण के द्वारा प्रथम बार प्रकाशित की गई थी साल उन्नीस सौ सतासी। एक ही प्रश्न को आप कई तरह से पूछ सकते हैं। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 किस मंत्रालय द्वारा जारी की गई? आईएसएफआर इस रिपोर्ट को जारी करता है कौन सा मंत्रालय? Ministry of environment, forest and climate climate change. तो पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के द्वारा ये रिपोर्ट जारी की जाती है। ऑप्शन सी। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार भारत के वनावरण का कितने प्रतिशत वनों में आग, वनों में लगने वाली आग से प्रभावित है? यानी जो भारत का टोटल एरिया है जिस पर वन पाए जाते हैं, उन वनों वाले एरिया में कितना प्रतिशत आग से प्रभावित है? तो ये इतना एरिया है, इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग है इक्कीस दशमलव चार जीरो प्रतिशत एरिया है वनों का जो आग से प्रभावित है, यानी जो वनों में, जंगलों में आग लगती है उसकी बात है। सवाल अगला, भारत वन स्थिति रिपोर्ट क्रमशः कितने वर्षों में जारी की जाती है? प्रत्येक दो वर्ष के अंतराल पर, यानी द्विवार्षिक रिपोर्ट है, ये बाइनियल रिपोर्ट होती है। ऑप्शन सी रहेगा सही इसका। भारत का जो ministry of environment and forest and climate change यानी पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय है, इसी के अधीन भारतीय वन सर्वेक्षण यानी forest survey of India, forest survey of India यानी एफएसआई की वर्क करता है। स्थापना हुई थी उन्नीस सौ इक्यासी में इसकी और इसका हेडक्वार्टर देहरादून उत्तराखंड में है। ऑप्शन ए सही आंसर होगा इसका। किस राज्य के वन और वृक्षावरण में सर्वाधिक वृद्धि हुई है? Which state has the highest increase in forest and tree cover? यहाँ सिर्फ राज्यों को लिया है, भारत के सभी राज्यों में सबसे ज़्यादा वन यानी फॉरेस्ट में वृद्धि किस राज्य में हुई है? सबसे ज़्यादा जो वृद्धि हुई है वो कर्नाटक, जो कर्नाटक राज्य है, कर्नाटक स्टेट के वनों में हुई है। और उसके बाद नंबर आता है ऑप्शन में अगर नहीं होगा कर्नाटक तो आंध्र प्रदेश सेकेंड नंबर पर आता है। कर्नाटक के बाद आंध्र प्रदेश में सबसे ज़्यादा वनावरण और वृक्षावरण में वृद्धि हुई है। फिर थर्ड नंबर पर केरल, जम्मू कश्मीर, हिमाचल। सवाल नंबर अगला, क्षेत्रफल की दृष्टि से या क्षेत्रफल की दृष्टि में भारत का कौन सा राज्य वन और वृक्षावरण के मामले में पहले स्थान पर है? इससे पहले वाले सवाल में और इसमें क्या डिफरेंस है?
पिछले प्रश्न की अगर हम बात करें तो कर्नाटक राज्य में जो 2017 में जितना वन क्षेत्रफल था, सबसे ज़्यादा वृद्धि हुई है बाकी राज्यों के मुकाबले में। 2019 यानी दो वर्षों में सभी राज्यों में अगर आप देखोगे, कंपैरिजन करोगे तो कर्नाटक राज्य में ज़्यादा वृद्धि हुई है उस नए क्षेत्रफल की, नए वन क्षेत्रफल की। और अगर आप देखोगे क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का कौन सा राज्य वन और वृक्षारोपण के मामले में पहले स्थान पर, यानी एग्जिस्टिंग अगर आप सारे राज्यों का कंपैरिजन करते हो तो किसमें वन सबसे ज़्यादा हैं, प्रश्न है ये। यानी टोटल फॉरेस्ट और ट्री कवर एरिया किस राज्य का ज़्यादा है या सबसे ज़्यादा वन वाला क्षेत्रफल किस राज्य का है? तो ये है मध्य प्रदेश, ऑप्शन डी पहले नंबर पर है मध्य प्रदेश, के बाद आता है अरुणाचल प्रदेश, के बाद में आता है थर्ड पोजीशन पर छत्तीसगढ़। इसी ऑर्डर में याद रखना है आपको। नेक्स्ट देखिए, भारत में सर्वाधिक वन और वृक्षावरण प्रतिशत किस राज्य का है? पिछले वाले सवाल से काफ़ी मैच कर रहा है क्वेश्चन, यहाँ पर परसेंटेज पूछा है। भारत के किसी राज्य में सबसे ज़्यादा जो एरिया, मतलब भारत के किसी राज्य का ज़्यादातर एरिया या सबसे ज़्यादा एरिया जिस पर जंगल है या वन है, वो मध्य प्रदेश का है। अगर आप किसी स्टेट की बात कर रहे हो, इस स्टेट का टोटल एरिया मान लीजिए इतने एरिया 85% एरिया पर वन ही वन है या वनों का प्रतिशत में अगर देखें तो मिज़ोरम का है। एरिया में अगर आप देखोगे मिजोरम राज्य का जो क्षेत्रफल है उसका 85%, 85.4% एरिया पर क्या है, ये वृक्षावरण और वनावरण है। हालांकि एमपी में अगर आप देखोगे मध्य प्रदेश के इतने एरिया पर जंगल नहीं है, लेकिन बाकी क्योंकि एरिया उसका काफ़ी है, टोटल एरिया मध्य प्रदेश का ज़्यादा है तो उसमें जंगल ज़्यादा है, लेकिन वो 85% नहीं है। लेकिन अगर आप परसेंटेज में सबसे ज़्यादा देखोगे तो वो मिजोरम में है किसी स्टेट के क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग। ये तो हो गया पहले स्थान पर, सेकंड पर होगा इसी कैटेगरी में अरुणाचल, थर्ड पर होगा मेघालय। नेक्स्ट देखिए, मैंग्रोव वनों की सर्वाधिक वृद्धि, जो हाईएस्ट ग्रोथ है मैंग्रोव वनों की, वो किस राज्य में है? मैंग्रोव वनों में सबसे ज़्यादा वृद्धि हुई है गुजरात में, ऑप्शन बी गुजरात। तो इसमें मैंग्रोव वनों में सर्वाधिक वृद्धि गुजरात की, सेकंड नंबर पे आती है महाराष्ट्र, थर्ड पर है उड़ीसा में। निम्न में से किन दो पूर्वोत्तर राज्यों के वन और वृक्षावरण में वृद्धि हुई है? कौन से दो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं जहां पर ट्री एंड फॉरेस्ट कवर में जो वृद्धि है सबसे ज़्यादा ग्रोथ हुई है? तो ये हैं त्रिपुरा एंड असम, त्रिपुरा और असम। वर्तमान में भारत के जो इन्वायरमेंट मिनिस्टर हैं, पर्यावरण मंत्री कौन हैं? प्रकाश जावड़ेकर।
नेक्स्ट देखिए, भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत हिस्सा वनों और वृक्षों से आच्छादित है? ये प्रश्न है इंपॉर्टेंट बेहद। यानी इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग अगर भारत का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल यानी टोटल ज्योग्राफिकल एरिया को हम देखें तो उसका परसेंटेज अगर आप निकालोगे कितने प्रतिशत हिस्से पर भारत के वन हैं और आप वनों के साथ में क्या हैं, वृक्ष हैं। भारत का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल है बत्तीस लाख सतासी हज़ार वर्ग किलोमीटर और इसमें से इतने आठ लाख सात हज़ार दो सौ छिहत्तर वर्ग किलोमीटर एरिया पर फैले हुए हैं जंगल यानी वन और वृक्ष। और ये अगर आपको इसको प्रतिशत में बताना हो तो इसका कितने परसेंट हो जाएगा ये? चौबीस दशमलव पाँच छः प्रतिशत। यानी ये वाला जो एरिया है किसके इक्वल है ये? आठ लाख सात हज़ार दो सौ छिहत्तर वर्ग किलोमीटर एरिया भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के चौबीस दशमलव पाँच छः प्रतिशत के इक्वल होता है, ऑप्शन सी। तो ये 2019 की रिपोर्ट के अनुसार है। जो अगली रिपोर्ट आएगी उसमें ये एरिया अब और बढ़ चुका होगा। नेक्स्ट देखिए, राष्ट्रीय वन नीति 1988 के अनुसार कितने प्रतिशत हिस्से पर वनों एवं वृक्षों का होना आवश्यक है? सवाल पूछता है राष्ट्रीय वन नीति नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी कब आई थी? 1988 में। इसके अकॉर्डिंग ये तय किया गया कि भारत का जो ज्योग्राफिकल एरिया है उसके कितने प्रतिशत हिस्से पर वन होने चाहिए, तो एक तिहाई हिस्से पर यानी वन थर्ड या तैंतीस प्रतिशत भारत के भौगोलिक एरिया पर वन होने ज़रूरी हैं। ये तो इतना रिकमेंड किया है, ठीक है, इतना होना इतना टारगेट है, लेकिन है कितना अभी वर्तमान में? छप्पन, चौबीस दशमलव पाँच छः प्रतिशत, यानी हम इसकी ओर अभी बढ़ रहे हैं। यानी इस टारगेट से, इस गोल से अभी हम लगभग दस प्रतिशत पीछे हैं। वन सर्वेक्षण 2019 में भारत के कुल वन और वृक्षावरण में कितने वर्ग किलोमीटर की वृद्धि हुई है? यानी 2017 में जो भौगोलिक क्षेत्रफल पर वन थे जिस जितने पर, उससे अगर दो, दो साल के बाद 2019 में देखा गया इस रिपोर्ट में तो कितना एरिया बढ़ चुका था? तो ये एरिया जो बढ़ा था वो था 5188 वर्ग किलोमीटर। वर्तमान में भारत का कुल कितना क्षेत्रफल वनों और वृक्षों से आच्छादित है? यही प्रश्न अभी हमने किया था। तो इसमें ये एरिया हमने डिस्कस किया था आठ लाख सात हज़ार दो सौ छिहत्तर वर्ग किलोमीटर, जो कि अगर इसको प्रतिशत में पूछता है आपसे तो ये कितने प्रतिशत होगा ये एरिया? चौबीस दशमलव पाँच छः प्रतिशत।
लास्ट क्वेश्चन करते हैं, ये क्वेश्चन हम कर चुके हैं पहले ही। वन और वृक्षावरण में सर्वाधिक वृद्धि करने वाले राज्यों का सही क्रम। अब दो से तीन राज्यों को एक साथ करके दे सकता है। आप जानते हैं सबसे ज़्यादा जो ट्री और फॉरेस्ट कवर में इंक्रीमेंट हुआ है वो कर्नाटक का था। कर्नाटक के बाद सेकंड नंबर पर आंध्रा के बाद केरल। ऑप्शन सी सेलेक्ट करेंगे। चलिए, ये तो हुए जनरल क्वेश्चन हो गए इस रिपोर्ट के अनुसार। अब इस क्वेश्चन में स्पेशल क्वेश्चन क्या बना सकते हैं हम? इस रिपोर्ट का परिप्रेक्ष्य हम देखेंगे उत्तर प्रदेश में इस रिपोर्ट का क्या क्या फैक्ट्स हैं, यानी उत्तर प्रदेश में क्या हालचाल है वनों के, कितना प्रतिशत है उत्तर प्रदेश का वन टोटल भारत के क्षेत्रफल का। और कुछ और मिसलिनियस क्वेश्चन है इसी रिपोर्ट के जो पूछे जाते हैं, उनको एज अ फैक्ट अब देखते हैं हम यहाँ पर। इसमें अब देखो देश में अगर हम मैंग्रोव कवर की बात करते हैं, देखो ऐसा डेटा जो हम अक्सर छोड़ के जाते हैं जिसको इम्पोर्टेंट नहीं समझते, प्रश्न उस पर ही बन जाता है। तो इसमें कुल मैंग्रोव जो फॉरेस्ट हैं, मैंग्रोव फॉरेस्ट कवर हमारे देश का जो कुल एरिया कितने एरिया में है, चार हज़ार नौ सौ पचहत्तर वर्ग किलोमीटर एरिया में, जो बत्तीस लाख भारत का क्षेत्रफल है, बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार वर्ग किलोमीटर, इतने में से इतने एरिया पर क्या है, मैंग्रोव कवर है। अगर इस एरिया को देखोगे भारत के हंड्रेड परसेंट एरिया में, यानी बत्तीस लाख सतासी हज़ार में ये कुल प्रतिशत बैठता है, दशमलव एक पाँच परसेंट एरिया होता है ये इतना। और आप देखोगे सबसे ज़्यादा मैंग्रोव वाले राज्य, यानी सबसे ज़्यादा मैंग्रोव वन किस राज्य में पाए जाते हैं, पश्चिम बंगाल में बयालीस दशमलव चार पाँच प्रतिशत के बाद आता है गुजरात तेईस दशमलव छः छः प्रतिशत के बाद अंडमान निकोबार आइलैंड है ये, और उसके बाद आंध्र प्रदेश। एग्जिस्ट एग्जिस्टेंस देख लिया मैंग्रोव वन कहाँ कहाँ आच्छादित, यानी कहाँ सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं, पश्चिम बंगाल में पाए जाते हैं। लेकिन अब इन्हीं एरियाज़ में जहाँ जहाँ मैंग्रोव वन है, 2017 के बाद 2019 में जब हमने देखा तो वृद्धि इंक्रीमेंट कहाँ ज़्यादा हुआ, गुजरात वाले क्षेत्र में ज़्यादा मैंग्रोव वनों की वृद्धि हो गई। वृद्धि में दूसरे नंबर पर महाराष्ट्र आ गया, फिर तीसरे नंबर पर उड़ीसा आ गया। जब इस प्रश्न पर आ ही गए हैं तो यहाँ पर वो कितना एरिया जो है बढ़ गया ये भी आप देख लीजिए। ये है सैंतीस वर्ग किलोमीटर। मैं याद रखिएगा जो गुजरात में बढ़ा है वो सैंतीस वर्ग किलोमीटर, महाराष्ट्र में सोलह वर्ग किलोमीटर और उड़ीसा में आठ वर्ग किलोमीटर। इक्कीस वाली रिपोर्ट जब आएगी उसको भी हम कवर करेंगे, लेकिन जब तक 21 की रिपोर्ट प्रकाशित नहीं होगी उससे पहले तक जो प्रश्न आएंगे वो 2019 वाली रिपोर्ट पर ही आएंगे। उत्तर प्रदेश का भी देख लो, यहीं पर उत्तर प्रदेश में कुल फॉरेस्ट कवर यानी वनावरण बोलते हैं हम फॉरेस्ट कवर को। देखो फॉरेस्ट कवर क्या है, ट्री कवर क्या है। पिछले साल हमने एक कोर्स किया था ज्योग्राफी का, खंड शिक्षा अधिकारी का, उसमें हमने डिटेल में ये सब पढ़ाया है आपको, वहाँ से आप कंप्लीट कर सकते हैं। ये सारी टर्मिनोलॉजी बहुत डिटेल में डिस्कस की है।
यहाँ फैक्ट एंड फिगर्स पर हम डिस्कशन कर रहे हैं, थ्योरी आप वहाँ से कर सकते हैं। चैनल पर प्लेलिस्ट बनी है उसकी, इसको अपडेट करके आज ऊपर कर देंगे, तो सबसे ऊपर जो प्लेलिस्ट मिल जाएगी आपको भूगोल की, आप वहाँ से देख लीजिएगा। तो अगर हम यूपी का एरिया देखें, यूपी के टोटल एरिया का इतना 14,806 वर्ग किलोमीटर एरिया पर जंगल है भारत के, भारत में उत्तर प्रदेश के क्षेत्रफल पर। और ये जो फॉरेस्ट कवर है यूपी, यूपी का जो ये फॉरेस्ट कवर है ये भारत के कुल क्षेत्रफल का होता है छः दशमलव एक पाँच प्रतिशत। एक सवाल यहाँ से और पूछ सकता है आपसे कि भारत में जो वन है, वनों से जो ईंधन की लकड़ियाँ मिलती हैं उन पर सबसे ज़्यादा डिपेंडेंसी किस राज्य की है? तो जो महाराष्ट्र राज्य है, महाराष्ट्र राज्य वनों से प्राप्त होने वाली ईंधन की लकड़ियों पर सबसे ज़्यादा आश्रित राज्य माना जाता है इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग। और अगर आप देखोगे चारा, इमारती लकड़ी और बांस, इन पर जो आश्रित राज्य है वो है मध्य प्रदेश। इसको करेंगे वनों में ईंधन की लकड़ियों के लिए या वनों से ईंधन की लकड़ियों के लिए सबसे ज़्यादा आश्रित राज्य कौन सा है, यानी ज़्यादा डिपेंडेंसी कौन से राज्य की, महाराष्ट्र की है। एक पॉइंट एक क्वेश्चन में डिस्कस किया था कि असम और त्रिपुरा, असम और त्रिपुरा यानी पूर्वोत्तर के इन दो राज्यों को छोड़कर बाकी सभी उत्तर पूर्वी राज्यों के जो वनावरण हैं उसके क्षेत्रफल में कमी आई है, सिर्फ इन दोनों में ही वृद्धि है। ये स्थिति तो हमने जान ली जो कि हमारे देश की भौगोलिक क्षेत्रफल की बात कर रही थी रिपोर्ट। अगर आप ओवरऑल देखो पृथ्वी पर जो कॉन्टिनेंट्स हैं सारे के सारे महाद्वीपों पर जितने भी देश बसे हुए हैं उन सब में अगर आप कंपैरिजन करो सबसे ज़्यादा जंगल या वन या फॉरेस्ट किस देश में पाए जाते होंगे, उसके बाद सेकंड पर कौन है, थर्ड पर कौन है, इस तरह से कंपैरिजन। और हमारे भारत की स्थिति क्या है, यानी हम कंपैरिजन करेंगे पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट किस देश में पाए जाते हैं, यानी हम बात कर रहे हैं the state of world's forest report की, विश्व वन स्थिति रिपोर्ट 2020 में आया है डेटा। तो देखिए इसमें विश्व में सबसे ज़्यादा जो वन क्षेत्रफल या फॉरेस्ट कवर एरिया पाया जाता है वो रशिया। रशिया में, रूस में सबसे ज़्यादा वन आवरण है। फर्स्ट पोजीशन पर 20 परसेंट, पूरे विश्व के 20 परसेंट जंगल पाए जाते हैं रशिया में। सेकंड नंबर पर ब्राज़ील है, के बाद है कनाडा, कनाडा और चौथे नंबर पर है अमेरिका यानी यूएसए, चाइना पाँचवें नंबर पर, और आप देखोगे भारत तो दसवीं पोजीशन पर है इसमें, तो ये मार्क कर सकते हैं। फर्स्ट सेकंड थर्ड ज़रूर याद रखें आप।
तो भारत में जो हमने चौबीस दशमलव पाँच छः प्रतिशत एरिए पर जो वन देखे हैं, ये तो भारत के जो हंड्रेड परसेंट एरिया है, भारत का जो कुल एरिया है, उसका इतना प्रतिशत है। अगर हम टोटल विश्व के जितने सारे महाद्वीप हैं उसमें देखेंगे ये वाला जो प्रतिशत है कितना बन जाएगा, तो ये केवल दो प्रतिशत क्षेत्रफल पर अगर हम वर्ल्ड का कंपैरिजन करें, यानी पूरे विश्व में जितने जंगल हैं उसके दो प्रतिशत जंगल हमारे देश में हैं, भारत में हैं। तो ये रहा विश्व वन स्थिति report, the state of world's forest report, और हमने इंडिया की जो स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट है दोनों पर क्वेश्चन को डिस्कस किया है। तो यहाँ से आपके क्वेश्चंस इन्हीं में से आपको मिल जाएंगे, ठीक है। जितना भी डिस्कशन हमने किया है इस रिपोर्ट से अगर क्वेश्चन आएगा तो आपको यहीं से मिल जाएगा आसानी से। चलिए हम अगले लेक्चर या अगले प्रैक्टिस सेट में हम डिस्कस करेंगे भूगोल के प्रैक्टिस सेट में भारत में पाई जाने वाली वन वनस्पति, ये सब किस किस तरह की वनस्पतियाँ वन पाए जाते हैं, यानी टाइप ये एक्चुअली भूगोल का ही टॉपिक है और ये जो अभी हम डिस्कस कर रहे हैं ये करंट का टॉपिक है, लेकिन क्योंकि ये भूगोल से संबंधित है इसलिए इसमें डिस्कस कर लिया हमने इसको। चलिए इस प्रैक्टिस सेट को यहाँ पर ख़त्म करते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिएगा इसको एंड शेयर भी कीजिए, और अपनी पढ़ाई अब जो है अब आप कंटिन्यू कीजिए। एक जून यानी आज से हम जिससे भूगोल का किया है अभी दो से तीन प्रैक्टिस सेट अलग अलग विषयों के डिस्कस करेंगे। विज्ञान का आज करेंगे एक, साथ ही उत्तर प्रदेश स्पेशल भी हम करने जा रहे हैं, और करंट अफेयर्स को लगभग हमने आपको कंप्लीट करा दिया। एक मई का करंट अफेयर्स हमें आपको और देना है, उसके साथ में हम अब आपको जो करंट अफेयर्स है वो कैटेगरी वाइज पढ़ाएंगे, ठीक है। जैसे पुरस्कारों का अलग पढ़ा दिया आपको, है ना, किताबें जो 2021 में लिखी गई हैं और 2021 में जो स्पोर्ट्स के इवेंट्स हुए हैं, मतलब इस तरह से कैटेगरी वाइज डिवाइड करके हम आपको भी डिस्कस कर देंगे, जो कि हम पहले ऑलरेडी कवर कर चुके हैं अपने मंथ वाइज करंट अफेयर में। चलिए, थैंक यू सो मच.